बॉलिवुड एक्ट्रेस परणिती चोप्रा साइनन नहवाल की बायोपिक में काम करती नज़र आएंगी फिल्म के लिए वह कड़ी महनत कर रही है परणिती घंटों तक पैडमिंटन की प्रैक्टिस कर रही है ताकि सानिय की गेमिंग स्किल्स, खेलने का तरीका और बाकी चीजों को कॉपी कर सके किरदार में घुसने के लिए परणिती कोई कोर कसर नहीं चोड़ रही हाली में उन्होंने अपने ट्वीटर हैंडल से दो तस्वीरे पोस्ट की है इन तस्वीरों में से पहली तस्वीर में परणिती बैटमिंटन खेलती और दूसी तस्वीर में बैटमिंटन कोट पर ही ठक कर सोती नज़रा रही है इन्हीं तस्वीरों की कैप्शन में पढ़नीती ने ये भी बता दिया कि फिल्म की शोटिंग इसी साल अक्टोबर से शुरू कर दी जाएगी तब तक पढ़नीती साइना के किरदार को जीने और उसे समझने की कोशिश में लगी रहेंगी तस्वीरे जहां काफी दिल्चस्प हैं वहीं इसके साथ दिया गया मैसेज भी पढ़नीती ने तस्वीरों के कैप्शन में लिखा पहले और बाद में आप ये कैसे कर लेती हैं साइन अनेहवाल फैक्टी सेशन के ये तस्वीरे काफी शानदार है फिल्म पहले श्रदा कपूर के हाथ में थी लेकिन शेडियूलिंग के दिकतों के चलते और डेंगू होने के बाद श्रदा ने ये प्रोजेक्ट छोड़ दिया श्रदा कपूर ने ये प्रोजेक्ट उस वक्त छोड़ा जब उनके लोकवाई तस्वेरे भी सोशल मेडिया पे शेयर कीजा चुकी थी पैनिती के लिए साइना नहवाल की बाविक का सपर अभी काफी लंबा है उससे पहले फिलहाल उनकी दो फिल्म में रिलीज होने वाली है पैनिती की फिल्म संदीप और पिंकी फराल और जबरिया जोड़ी अभी रिलीज होने वाली है इसके अलावा वो दे गर्ल ऑन दी ट्रेंड में नज़र आएंगी झाल झाल झाल